दोस्तों नमस्कार, मैं डॉ.पूनम तुषामड़ आज फिर आपके बीच अपनी कुछ कविताओं के साथ जन सरोकार मंच से, और बहुत खुश हूँ कि जन सरोकार मंच ने मुझे ये मौका दिया कि मैं अपनी ही कविताओं का पाठ इस मंच से करूँ, तो इसके लिए बहुत शुक्रिया। मेरी कुछ कविताएँ हैं जिन्हें मैं आप सबके साथ साझा करूँगी। छोटा सा संग्रह है दोस्तों, इसमें स्त्री और कविता नाम से है और इसकी जो ये कविता है इसमें संग्रहित है स्त्री और कविता। पहले इसी कविता का पाठ मैं इस मंच से करूँगी। हाँ, ये कविता है स्त्री और कविता। स्त्री जब भी लिखना चाहती है कविता, वह लिखती है केवल महागाथा जीवन की। स्त्री जब लिखती है चाँद, स्त्री जब लिखती है चाँद तो अंधेरों को ना पाना चाहती है, इस छोर से उस छोर तक। स्त्री जब लिखती है आकाश तो लांग जाना चाहती है क्षितिज के उस पार। स्त्री जब लिखती है आकाश तो लांग जाना चाहती है क्षितिज के उस पार। स्त्री जब भी लिखती है पंख तो खुल जाते हैं असंख्य खिड़कियाँ और दरवाजे तोड़कर समय की सांकलें। स्त्री जब भी लिखती है प्रेम, समर्पण का भाव लिए खंड खंड बिखर जाना चाहती है संपूर्ण धरा की उर्वरा छाती पर अंकुरित हो बन जाना चाहती है अमर वृक्ष। स्त्री जब भी लिखती है कविता, वह कभी अकेली नहीं होती। स्त्री जब भी लिखती है कविता, वह कभी अकेली नहीं होती। होती हैं उसके साथ वे सब स्त्रियाँ जो कभी नहीं लांग सकी अंधेरों को, जो कभी नहीं लांग सकी अंधेरों को, जो कभी नहीं लांग सकी घर की दहलीज भी, जिन्होंने नहीं महसूस की स्वच्छंद तरोताजा प्राणवायु। स्त्रियाँ जो नहीं कर सकी कभी प्रेम का इजहार, स्त्रियाँ जो कभी नहीं कर सकी प्रेम का इजहार, घुटती रहीं तमाम उम्र, उठती रहीं साथ, उठाती रहीं साथ जुड़े रिश्तों का बोझ, संबंधों को सहेजती संवारती। इसका एक दूसरा भाग है दोस्तों, इसका नाम भी स्त्री और कविता है। बंद कमरों में बैठकर साहित्यिक होना स्त्री की कविता नहीं है। स्त्री की कविता दैहिक उन्माद में उठा कोई भाव भी नहीं है। वह स्त्री और पुरुष संबंधों का भोंडा आंकलन भी नहीं है। वह स्त्री, वह स्त्री और पुरुष संबंधों का भोंडा आंकलन भी नहीं है। आकस्मिक सुख से सजल नेत्रों की अभिव्यक्ति है। स्त्री की कविता, स्त्री की कविता पहाड़ हुए दुख का विहल विलाप है।
किसी भी स्त्री की कविता कभी अकेली कविता नहीं होती। स्त्री की कविता कविता भर भी नहीं होती। सदियों से श्रम में जुटी नदियों, जंगलों और पहाड़ों, पगडंडियों पर छिलती एड़ियों से निकलता पीड़ा गान है। स्त्री की कविता बूढ़ी जर्जर काया में झुर्रियों के बीच टिमटिमाती पनीली हँसी है। स्त्री की कविता मौसमों को पछाड़ कर किसानी में छिले हाथों की गवाही है। स्त्री की कविता कभी अकेले कविता या अभिजात्य कविता हो ही नहीं सकती। स्त्री की कविता समाज के सबसे निचले पायदान पर खड़ी अपने आत्मसम्मान के लिए लड़ती, जूझती स्त्री का जातीय संघर्ष है। स्त्री की कविता सामूहिक संवाद है। दोस्तों, एक और कविता है, औरत की उदास आँखें। बरसों पहले रेगिस्तान हो गई, धरती की तरह दूर तक खाली और सुनसान होती हैं उदास औरत की आँखें। फैली रहती हैं अक्सर किसी बेजान मरुस्थल सी। उदास औरत की आँखें, आँखों में नहीं रहता कुछ शेष। किसी सुख की लालिमा रह जाती है केवल धधकते लावे के बाद बची बेरंग ठंडी राख सी उदास औरत की आँखें। यह आँखें कई बार देती हैं एहसास किसी अल्हड़ मदमस्त नदी के एकाएक सूख जाने का। ये आँखें देती हैं एहसास किसी अल्हड़ मदमस्त नदी के एकाएक सूख जाने का। उदास औरत की आँखें, उदास औरत की आँखों से रूठ जाते हैं बारहों मास। उदास औरत की आँखें बरस पड़ती हैं यकायक, अंतर में फटे किसी मेघ सी या धीरे धीरे पिघलते किसी हिमखंड सी। ये आँखें समेटती रहती हैं अपने भीतर दर्द के असंख्य तूफ़ान तो कहीं पीछे छूट गई यादों के भंवर में फंसी छटपटा उठती हैं किसी मछली सी। उदास औरत की आँखें, उदास औरत की आँखें केवल आँखें होती हैं, उसी तरह उदास, उदा, उसी तरह उदास आँखें भी होती हैं, कहने को एक जोड़ी उदास आँखें। उदास औरत की आँखें कब रहती हैं लेकिन एक औरत की एक जोड़ी आँखें। जैसे ही झांकता है कोई इन आँखों में, जैसे ही झांकता है कोई इन आँखों में, ये आँखें हो जाती हैं तब्दील दर्जनों जोड़ी आँखों में।